नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आपसे इस बात की चर्चा करूंगा जो बहुत से किसान भाइयों के दिलो दिल दिमाग में भ्रम है कि जो हम अपना उत्पाद है, जो एग्रीकल्चर उत्पाद है, जो खाने पीने वाले सामानों के उत्पाद हैं, उसको बेचने के लिए, मार्केटिंग के लिए हमें FSSAI का जो आ, लाइसेंस मिलता है, वो वो उसका लेबल लेबल क्या है? लेबल तीन तरह का है, हम तो कहेंगे लेबल चार तरह का है। वो कैसे कि अगर आप अपना प्रोसेस्ड फूड हो, प्रोसेस्ड आइटम कोई भी हो जो एग्रीकल्चर से पैदा किए जा रहे हैं, जो कर रहे हैं हमारे किसान, अगर वो अपने ज़िले में बेचते हैं तो आ, उनके लिए ज़िले में ही अब व्यवस्था हो गई है, उनको FSSAI का लाइसेंस मिल जाएगा और उस लाइसेंस से वो अपने लोकल के ज़िले में या 100 किलोमीटर की एरिया में वो अपना मार्केटिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्टेट स्तर पर जाना है, पूरे अपने स्टेट में काम करना है, तो उसका FSSAI का जो लाइसेंस है वो स्टेट लेवल का लेना पड़ेगा। तीसरा है, अगर आप अपना दायरा पूरे इंडिया में बनाना चाहते हैं, पूरे भारत में बनाना चाहते हैं, तो उसका आपको FSSAI का जो लाइसेंस है वो वो सेंट्रल स्तर का लेना पड़ेगा। अब यहाँ पर चौथी बात आती है। चौथी बात ये आती है कि अगर आप अपना प्रोड्यूस लोकल स्टेट इंडिया के अंदर बेच रहे हैं और आपका उत्पाद की डिमांड आप अगर विदेशों में भी है तो निश्चित तौर पर आपको विदेशों में भी उसको बेचना चाहिए, परंतु उसके लिए जो लाइसेंस लेना पड़ेगा या उसके लिए जो अप्लाई करना पड़ेगा तो आपको एपीडा एपीडा के पास आपको जाना पड़ेगा। और अब तो उसके क्षेत्रीय कार्यालय भी लगभग देश में आ, खुल गए हैं या खुल रहे हैं। हम तो बनारस से बोल रहे हैं, तो बनारस में यहाँ क्षेत्रीय कार्यालय यहाँ पर बन चुका है एपीडा का और इसके एजीएम भी बैठा दिए गए हैं। तो अगर आपको विदेश व्यापार में जाना है तो आपको अपना प्रोडक्ट, अपने उसका उसका लाइसेंसीकरण आपको एपीडा को भी उसके वेबसाइट पर जा कर के अपने उसको देना पड़ेगा, अपने ज़मीन को चिन्हित कराना पड़ेगा, आपकी जैविक खेती करते हैं या रासायनिक खेती करते हैं, आपका जो प्रोड्यूस है उस उत्पाद को भी भेज करके उसका भी एग्जामिन कराना पड़ेगा। और जब एपीडा लाइसेंस दे देगा तो निश्चित तौर पर आप पूरी दुनिया के अंदर चाहे भी जहाँ पर जहाँ तक ही एपीडा का लाइसेंस का दायरा है वहाँ तक जा कर के अपनी अपने अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग कर सकते हैं। तो अब मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूँ कि अब किसान भाई, जब देश की सरकार आपके नीति और कानून बिना पूछे ला रही है और तो आप अगर बदलाव ला रही है तो निश्चित तौर पर किसान भाई आपको भी बदलना होगा। बदलना इस सेंस में होगा कि आप अगर गेहूं पैदा करते हैं तो गेहूं सीधे मत बेचिए, उसकी दलिया करके बेचिए, उसका मैदा बना करके बेचिए या कोई और प्रोडक्ट बना करके बेचिए। आप किसान से अब उद्यमी बनिए। अगर आप उद्यमी नहीं बनेंगे तो मरेंगे, आपको कोई बचा नहीं सकता। दूसरी बात यह है, जैविक खेती करना अब हो गया बहुत आसान। अब कैसे आसान? राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र गाजियाबाद ने, जो जिसके डायरेक्टर थे डॉक्टर किशन चंद्रा जी, उन्होंने उनकी टीम ने एक आविष्कार वेस्ट डिकम्पोजर का किया है, जिससे संपूर्ण खेती आप आप जैविक तरीके से, ऑर्गेनिक तरीके से, प्राकृतिक तरीके से आप कर सकते हैं। अब आपको कोई रसायन नहीं खरीदना पड़ेगा। कीटनाशी बनाना है आप उसी से बना लीजिए, माइक्रोन्यूट्रिएंट बनाना है आप उसी से बना लीजिए, एंजाइम बनाना है उससे बना लीजिए। अरे सत्रह तत्वों से मिट्टी बनी है, 112 तरह के तत्व तो पत्थरों में है। आप 10-20 तरह के पत्थर इकट्ठा कर लीजिए, उसका भी सत निकाल करके मिट्टी को दे दीजिए, मिट्टी एकदम लहलहा जाएगी। और अगर आप चाहते हैं, प्रयोग करना चाहते हैं तो गमलों में प्रयोग छः महीना करके देखिए, आधा पानी आधा कल्चर दीजिए, छः महीना के अंदर देखिए उसमें केचुआ आ जाएगा। अगर आप अपने प्लाट में करना चाहते हैं तो एक एकड़ में एक हज़ार लीटर वेस्ट डिकम्पोजर का डाल करके पानी के साथ आप देखिए छः महीना के अंदर आपके अंदर आपके खेत में केचुआ आ जाएगा। केचुआ आने का मतलब ज़मीन मिट्टी स्वस्थता की तरफ चल दी, क्योंकि केचुआ के खाने की जो सामग्री है जब मिट्टी में आ जाएगी, सारे जो सूक्ष्म जीव जिंदा हो जाएंगे तो केचुआ सामने आ जाएगा। और केचुआ आने का मतलब है मिट्टी हमारी स्वस्थ हो गई, प्राकृतिक हो गई। साथियों, तो इस तरह से आप आइए, किसान तो आप ही हैं, लेकिन आप किसान से अब उद्यमी बनिए, यही मेरा प्रयास है। धन्यवाद, नमस्कार।